अब इसमें सेव पूरी निकल रही है यह मशीन में वैसे आप इसमें समोसा बट्टी नमक पारा शक्कर पारा निमकी मठरी सेव पूरी इस सब निकाल सकते हैं देखी इसमें सेव पूरी निकलना चालू हो गई है यह भी सैंपल के लिए कम आटा लिया गया है वैसे इसमें 35 से 40 किलो का एक घंटे का प्रोडक्शन है एक घंटे का कटिंग है आप देख सकते हैं अभी आटा खतम हो गया इसलिए आपको यह ब्रेकेज दिखेगा अधरवाइस आपका कंटिंई आटा जब चलते रहता है तो सिर्फ ऐसे ही से पूरी निगलते रहेगी कंटिंई आपकी तो देखा आपने कैसे बनती है चाट पूरी इसमें आप और भी बहुत कुछ बना सकते हैं जैसे नमक पारा, निमकी, शकर पारा, समोसा पट्टी, चाट पूरी, मठी और भी बहुत कुछ आपको इसमें करना क्या है? बस डाइचेंज की और कर लिया अपना मंचा प्रोडक्शन